दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप SSC GD constable 2022-23 online exam admit card किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप अपनी एग्जामिनेशन सिटी और अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक और एडमिट कार्ड किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ये ऑफिशियल साइट खोल लेना है। फिर आपको एडमिट कार्ड वाला ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर admit card download from the following regional website, तो यहाँ पर आपने जिस भी रीजन से फॉर्म अप्लाई किया है सारे रीजन की यहाँ पर वेबसाइट दी हुई है। तो यहाँ पर आपको यूआरएल दी हुई है, इस पर क्लिक करना है। जैसे मध्य प्रदेश का है, देख के दिखा रहा हूँ मैं आपको, तो ये इस पर अपने रीजन पर क्लिक करना है। उसके बाद में आपके सामने थोड़ी देर वेट करना है, यहाँ पर आपके रीजन की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों नीचे की साइड में आप देख सकते हैं status download admit card for constable GD in central arm police forces. यहाँ पर दस एक दो हज़ार तेईस से स्टार्ट है, यहाँ पर तेरह दो दो हज़ार तेईस तक ये एग्ज़ाम चलेंगे, तो इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों आपके सामने इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपके सामने अपना रोल नंबर है या रजिस्ट्रेशन नंबर वो यहाँ पर डालेंगे। यहाँ से अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एग्जामिनेशन सिटी, आपने जो फर्स्ट प्रेफरेंस में जो सिटी डाला था वो सिटी यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और इस डब्बे पर टिक करेंगे और सर्च पर क्लिक करेंगे। यहाँ से भी आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड, अगर आपके पास में रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो। यहाँ पर दोस्तों आप अपना नाम, father's name, date of birth अपने नाम से भी निकाल सकते हैं। तो आपको यहाँ पर फर्स्ट फोर कैरेक्टर आपको कैपिटल लेटर में अपने नाम के स्टार्टिंग के चार अक्षर लिखना है इस बॉक्स में। यहाँ पर फादर्स नेम के चार अक्षर और यहाँ से अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से। उसके बाद में एग्जामिनेशन सिटी सेलेक्ट करेंगे और इस डब्बे पर टिक करेंगे और सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। आपकी जो डिटेल्स है तो यहाँ पर आपका form status, form accepted accepted, तो यहाँ पर आपका नेम लिखा रहेगा, यहाँ पर फादर्स नेम, यहाँ पर आपका एड्रेस और यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर आपका रोल नंबर। तो दोस्तों आपकी जो डेट ऑफ एग्ज़ाम लिखी रहेगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्यारह एक दो हज़ार तेईस को ये एग्ज़ाम है। यहाँ पर आपकी शिफ्ट दिखाएगा सवा पाँच से सवा छः, शिफ्ट फोर। यहाँ पर अपनी सिटी ऑफ एग्ज़ामिनेशन सिटी दिखाएगा। उसके बाद में आपकी जो एग्ज़ाम डेट है उससे तीन दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा।
तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए ग्यारह तारीख को एग्ज़ाम है तो यहाँ पर your exam will be ग्यारह एक दो हज़ार तेईस, you can download print your admit card सात एक तेईस को आ जाएगा। तो यहाँ पर आपकी जो एग्ज़ामिनेशन डेट है उससे पहले तीन चार दिन पहले आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, तो वो आपको यहाँ पर डेट शो हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ से SSC GD constable का आप अपना फॉर्म स्टेटस, अपनी date of exam, shift, city कौन सी में है एग्ज़ाम और अपना एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जिससे आने वाली लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।